सुबह छह बजे का वक्त हो रहा है। निकाय चुनाव के दूसरे चरण के लिए आज कानपुर में मतदान होना है। बाईस लाख सत्तासी हजार से ज्यादा मतदाता आज अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। अपील की जा रही है कि मतदाता जागरूक होकर घरों से बाहर निकलें और ऐसे में सुबह छह बजे ही यानी सात बजे से मतदान शुरू होना है, लेकिन छह बजे ही हरसहाय इंटर कॉलेज में कुछ मतदाता पहुंच गए हैं और वो मतदाता क्यों पहुंचे हैं उनसे बात कर लेते हैं। आप लोग सुबह छः बजे यहाँ पर आ गए हैं, क्या कारण है?
सबसे पहले तो देश हित के लिए और मतदान इसलिए करते हैं क्योंकि हमको तीन बार सर्टिफिकेट मिल चुका है, चौथी बार फिर सर्टिफिकेट मिलने जा रहा है। इंशाअल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि अब की सर्टिफिकेट फिर हम ही को मिलेगा।
सर्टिफिकेट किस चीज़ का मिला आपको?
मतदान करने का, पहला पहला मतदान करने का।
पहला वोटर होने का?
जी जी जी।
अच्छा, ये केवल पहला वोटर होने के लिए मतदान करते हैं या कुछ और मुद्दे भी आप लोगों के?
नहीं नहीं नहीं, हम पार्षद इसलिए चुनते हैं क्योंकि अच्छा पार्षद हो जो हमारे मोहल्ले में अच्छा काम कर सके, मतलब किसी चीज़ की कोई गंदगी ना हो, हम जब बाहर निकलें तो सफाई हो, किसी भी चीज़ का हमको दिक्कत ना हो।
हम्म, जनाब देखिए आधार मोहम्मद दिलशाद साहब हैं, पहले आ गए हैं।
पानी
आप, आप भी साथ में हमेशा पहली बार?
जी इनकी मिसिस हैं हाँ।
जी, पहली बार ही आप लोग साथ में ही आ जाते हैं?
हम पहली बार हम लोग साथ में आते हैं सुबह और हम लोग जो चाहते हैं कि मोहल्ले की जितनी हो साफ़ सफाई हो सके, रोड की क्या नाम हो, रोड जितना टूटा फूटा होता है वो सब मरम्मत हो, हम लोग बस यही चाहते हैं।
हाँ। मतलब उत्साह ये रहता है कि फर्स्ट टाइम वोटर भी बने और अपनी समस्याओं का भी हल मिले आपको।
हाँ समझ जी।
हम्म, आयशा तनवीर हैं, देखिए।
और इसलिए देखिए हम बच्चों को लॉक करके आए हैं अब घर के अंदर और चाबी मेरे पास है।
ये मतलब बच्चों को ताला लगा के आए हैं?
जी, बच्चों को बंद करके आए हैं और बच्चे घर के अंदर हैं और चाबी मेरे पास है।
कितने बच्चे हैं आपके?
तीन बच्चे हैं, एक बेटी है, दो बेटे हैं।
और वो बच्चे सो रहे हैं?
बच्चे सो रहे हैं।
देखिए मतदाताओं को देखना हो चाहिए। देखिए चाबी दिखा रहे हैं, घर में ताला लगा के आए हैं बच्चों को कि सबसे पहले मतदान करेंगे, उसके बाद घर पहुंच करके जलपान करेंगे। चाचा भी आए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है असलम हुसैन।
असलम साहब, आप भी सुबह सुबह छः बजे आ गए, मतदान तो सात बजे से शुरू होना है ना?
सुबह छः बजे। नहीं तो सुबह छः बजे आके लाइन लगाएं, मतलब ये ना हो कोई पहला वोट दूसरा डाले। हमारा उत्साह यही है कि पहला वोट हम डालें।
आप तो इतने बुजुर्ग हो गए, इतने साल आपने वोट डाला होगा, कितने वोट, कितने हर बार डालते हैं?
बहुत साल हर बार पहला ही वोट डालने की कोशिश करते हैं।
हर बार पहला वोट।
सुबह सुबह जी, हमेशा पहला वोट डाल के देश हित में जो भी हो वो मतलब अपना कर्तव्य निभाते हैं।
तो ये उत्साह बना हुआ है अभी भी।
जी, अभी भी है उत्साह।
ऐसे लोगों के लिए क्या कहेंगे जो पूरे दिन बैठे रहते हैं, मतदान के दिन को छुट्टी का दिन मान लेते हैं और घर से निकलते नहीं हैं?
ऐसे लोगों से हम यही इंतजा, गुजारिश और रिक्वेस्ट करेंगे कि वो जल्दी से जल्दी उठें, उठ के अपना वोट डालें और डाल के अपने देश हित में अपना जो भी हो योगदान करें।
शहर की सरकार क्या किस तरीके की सोचते हैं कि बननी चाहिए, होना चाहिए यहाँ पर?
शहर की सरकार ऐसी हो जो लोगों के दिलों में राज करे। कोई भी हो, कोई भी सरकार बने, कोई भी हो, दिलों में लोगों के राज करे, लोगों का काम काज करे, कारोबार हमारा अच्छा हो, हमारे यहाँ कोई परेशानी ना हो, कोई दिक्कत ना हो, जो भी हो अच्छे से अच्छा हमारे लिए हो, बस वही ऐसी सरकार हो।
शहर शहर की सरकार ऐसी हो जो कामकाज करे और शहरवासियों के दिल पर राज करे। ये जागरूक मतदाता हैं। तमाम मतदाता घरों पर आज मतदान के दिन को छुट्टी का दिन मान करके बैठे रहते हैं, बाहर नहीं निकलते हैं। तमाम प्रयास सरकारी मशीनरी के द्वारा किए जाते हैं, तमाम सुरक्षा कार्मिकों को लगाया जाता है, पूरी सरकारी मशीनरी लगती है कि अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए लोग घर से बाहर निकले, लेकिन फिर भी वो घर पे बैठे रहते हैं। लेकिन इन मतदाताओं को, जागरूक मतदाताओं को देख करके आपको सोचना चाहिए कि सात बजे से मतदान शुरू है और ये छः बजे मतदान केंद्र में पहुंच गए हैं। इतना उत्साह, इतना एक्साइटमेंट कि first time vote, first voter बनना है इनको, पहला मतदान करना है और उसके बाद घर जब पहुंचेंगे तभी जलपान करेंगे। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।